Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, SEO course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about social bookmarking technique. Social bookmarking को यूज करके किस टाइप से हम लोग Backlinks बना सकते हैं, इसको हम लोग प्रैक्टिकली यहाँ पर देखेंगे। बट उससे पहले एक चीज हमें क्लियर होनी चाहिए कि आखिर Social Bookmarking का मतलब क्या है, ये जो शब्द है Social Bookmarking, इसको हम किस तरीके से समझते हैं। तो देखो, मैं इसको आपको एक एग्जांपल से बताता हूँ। यहाँ पर देखो, मैं आ चुका हूँ गूगल के ऊपर और मैं ये मान के चलता हूँ कि ये कोई भी नॉर्मल Website है। ऐसा हो सकता है कि मैं किसी भी Website का कंटेंट जो है वो कंज्यूम कर रहा हूँ और ये उस टाइप की एक नॉर्मल Website है जिसके ऊपर मैं ब्राउज कर रहा था। और अगर अब मुझे इस Website का जो लिंक है वो बुकमार्क करके रखना है, यानी कि सेव करके रखना है, तो मैं क्या करूंगा, अगर मुझे क्रोम ब्राउजर में ही सेव करके रखना है तो मैं क्रोम ब्राउजर का एक शॉर्टकट फीचर यूज कर रहा हूं। यहाँ पर कंट्रोल डी में डालूंगा और यहाँ पर मैं लिख देता हूं जैसे न्यू बुकमार्क टेस्ट, ठीक है। और ये वाला हमारा यूआरएल है जिसको हम लोग बुकमार्क कर रहे हैं, तो यूआरएल इज गूगल डॉट कॉम, ठीक है। तो न्यू बुकमार्क टेस्ट लिखा हुआ है यहाँ पर, मैं इसको डन कर दूंगा। तो अब देखो यहाँ पर एक हमारा बुकमार्क जो है वो क्रिएट हो गया। अब अगर मैं इसके ऊपर होवर करता हूं तो देखो यहाँ आपको लिंक दिख रहा होगा। इसका मतलब क्रोम में हमारे इस पेज का जो एक लिंक है वो स्टोर है। इसी तरीके से इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप अपना जो लिंक है वो ड्रॉप कर सकते हैं एज बुकमार्क। मतलब इस बार हम लिंक अपने क्रोम ब्राउजर में नहीं सेव करें, बल्कि इंटरनेट के ऊपर बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनको हम लोग यूज करेंगे और उन वेबसाइट्स के ऊपर जाकर हम लोग हमारा जो लिंक है उसको ड्रॉप कर देंगे। अब लिंक का यहाँ पर मतलब क्या हुआ, जिस भी वेब पेज का या जिस भी Website का या जिस भी होम पेज का हम लोग जो है SEO कर रहे हैं उसी का तो बैकलिंक हम लोग बनाते हैं, तो उसी का लिंक हम लोग उन Social Bookmarking वेबसाइट्स जो हैं, जो साइट्स हैं, उनके ऊपर जाकर हम लोग ड्रॉप कर देंगे। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज with regards to social bookmarking है, जो कि आप यहां पर भी देख रहे हो, मैंने पॉइंट लिखा हुआ है, Social Bookmarking करने की बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, बट Social Bookmarking कोई ऐसी टेक्निक नहीं है जो हम बोलेंगे कि Backlinks अगर आप इसके थ्रू बना रहे हो तो बहुत ही सॉलिड, बहुत ही क्वालिटी Backlinks आपको मिलेंगे। देखो, Social Bookmarking एक नॉर्मल सी चीज़ है कि आप किसी भी Website के ऊपर जाते हो और वहां पर आप अपना लिंक जो है ड्रॉप कर देते हो। तो SEO की बहुत ही पावरफुल Strategies में से Social Bookmarking नहीं आती, ये बात आप नोट कर लीजिएगा। दूसरी चीज़ ये कि जैसा मैंने बताया, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप Social Bookmarking कर सकते हैं, अपने लिंक ड्रॉप कर सकते हैं। तो जो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं वो सभी वेबसाइट्स क्वालिटी नहीं है, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो लो क्वालिटी की वेबसाइट्स हैं। अगर आप वहां से जो बैकलिंक है वो ले रहे हैं, Social Bookmarking नेचर का बैकलिंक, तो आपको कोई एडवांटेज मिलेगा नहीं एज सच। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो टॉप की कुछ Social Bookmarking वेबसाइट्स हैं आप उन्हीं वेबसाइट से बैकलिंक्स को लें। Social bookmarking type of backlinks अगर आप बना रहे हैं तो उन वेबसाइट्स को ढूंढना कोई बहुत टफ काम नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पर जाएं सीधे गूगल के ऊपर और गूगल के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पर Social Bookmarking वेबसाइट्स एंटर कर दें, आपको बहुत सारी वेबसाइट दिख जाएंगी। देखिए टेन तो आपको यहीं पर दिख रही हैं, थाउजेंड प्लस आपको यहाँ पर दिख रही हैं, थाउजेंड प्लस आपको यहाँ पर दिख रही हैं। अगर मैं इसको ओपन भी करता हूँ तो आप देखो यहाँ पर बहुत सारी आपको ऐसी वेबसाइट्स दिखेंगी जहाँ पर Social Bookmarking के लिंक्स आप बना सकते हो, ठीक है। ये देख रहे हो आप, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं और इनका इन्होंने डीए भी यहाँ पर मेंशन कर रखा है। बट मैंने देखा है कुछ वेबसाइट्स में आपको जो डीए यहाँ पर देखने को मिलता है वो उतना परफेक्ट नहीं होता है, तो आप प्लीज़ जाकर ये चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि जो डीए अगर आप यहाँ पर देखकर किसी वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक बनाने जा रहे हो तो वो रियल है या नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारी यहाँ पर जो वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप Social Bookmarking कर सकते हो। मुझे कुछ वेबसाइट दिख रही हैं, जैसे स्कूपिट देख रहे हो, ये काफ़ी फेमस वेबसाइट है और अगर आप यहाँ से लेते हो तो आपको एक अच्छा Social Bookmarking का बैकलिंक मिलेगा। रेडिट यहाँ पर दिख रहा है, रेडिट से भी आपको एक बेहतर जो है वो बैकलिंक मिल जाएगा। डिगो से, प्लग से, ठीक है, टम्बलर से, इन सब जगहों से आपको बहुत ही अच्छे अच्छे बैकलिंक्स जो है वो मिल जाएंगे। तो बहुत सारी यहाँ पर वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप बैकलिंक्स बना सकते हो। बहुत सारे लोग ये भी करते हैं, देखो जब आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करोगे ना तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अच्छा ये वेबसाइट एक अच्छी वेबसाइट है। जैसे मैंने आपको देखते ही बता दिया कि देखो ये वाली एक वेबसाइट एक अच्छी वेबसाइट, इसके ऊपर आप Social Bookmarking का बैकलिंक बना सकते हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं over the period of time, क्योंकि वो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करते हैं, तो वो अपने लिए इस टाइप की एक लिस्ट बना कर रख लेते हैं कि भाई ये मेरी 500 या 250 या 300 Social Bookmarking की वेबसाइट्स है जो कि अच्छी Social Bookmarking की वेबसाइट्स हैं और मैं रेगुलर बेसिस पे प्रोजेक्ट करता रहता हूँ, तो मेरे पास कोई क्लाइंट आएगा तो मैं इन्हीं वेबसाइट्स को यूज़ करके उसके लिए भी जो बैकलिंक्स है वो बना लूँगा। तो बहुत सारे लोग इस टाइप से सर्च नहीं करते हैं, बल्कि वो अपने लिए जो है टाइम देकर अपने लिए एक डेटाबेस क्रिएट कर लेते हैं कि भाई ये हमारी Social Bookmarking की 200 टॉप वेबसाइट्स हैं जिनका डीए अच्छा है और जिनके ऊपर अगर हम बैकलिंक्स बनाते हैं किसी भी क्लाइंट का तो हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो इस टाइप से वो अपने लिए उस चीज़ को भी जो है वो सेव करके रख लेते हैं, डेटा बना के रख लेते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हो तो आपको भी इससे बेनिफिट ही होगा, नुकसान कोई नहीं होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने बताया था आपको कि जब कभी आप SEO की एक्टिविटीज़ करते हो या ऑफ पेज एक्टिविटीज़ करते हो तो जो भी आप एक्टिविटी करोगे उसकी आपको डेटा चाहिए होगी, ठीक है। तो उसके लिए जो फॉर्मेट है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। Social Bookmarking का सीरियल नंबर वन, ठीक है, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर जो हमारी डेट है वो आ जाएगी, जैसे मैं आज की डेट डाल देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। Website की अगर मैं बात करूँ तो किस वेबसाइट के ऊपर हम Social Bookmarking कर रहे हैं, उसका डीए क्या है, उसका पीए क्या है। और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होंगी जिन वेबसाइट्स में लॉगिन करने के लिए आपको ईमेल एड्रेस की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो वो ईमेल आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, यूज़र नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, और जो आप लिंक क्रिएट करोगे, जो आप सोशल बुकमार्क बनाओगे वो लिंक यहाँ पर आप डालोगे, किस कीवर्ड को टारगेट किया और वो लिंक पब्लिश हुआ या नहीं। तो इस टाइप से जो है आप अपना डेटाबेस मैनेज करोगे, डेटाबेस क्रिएट करोगे और डेटाबेस काफ़ी यूजफुल भी होता है। देखो इसी डेटाबेस के बेसिस पर ही आपका क्लाइंट समझता है कि आपने क्या वर्क किया, इसी डेटाबेस के बेसिस पर आप समझते हो कि आपकी टीम क्वालिटी वर्क कर रही है या नहीं। इसी डेटाबेस के बेसिस पर आप ये ट्रैक बैक कर पाते हो कि हमारे Backlinks कहाँ कहाँ बने हुए हैं। क्योंकि इस बात को भी आप समझने की कोशिश करो कि जब हम Backlinks की बात करते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे Backlinks हमेशा यूनिक डोमेन्स पे बने। यूनिक डोमेन्स मतलब अगर आप एक बार ए डॉट कॉम के ऊपर बैकलिंक बना चुके हो तो फिर आपको B dot com, C dot com ढूंढना चाहिए, दोबारा आप ए डॉट कॉम के ऊपर Backlinks ना बनाएं तो बेहतर है, ठीक है। क्योंकि जितने ज़्यादा यूनिक डोमेन्स होंगे उतना जो आपकी बैकलिंक की प्रोफाइल है वो उतनी सॉलिड होगी। तो अब आप ये चेक कैसे करोगे कि मैंने पहले जो बैकलिंक है वो बनाए हैं ए डॉट कॉम पे या नहीं बनाए हैं, तो आपको याद तो रहेगा नहीं कि भाई मैंने ए डॉट कॉम के ऊपर बैकलिंक बनाया। तो आप यहाँ पर आकर कंट्रोल एफ करके वो सर्च भी कर सकते हो कि मैंने वहाँ पर कोई बैकलिंक बनाया हुआ है या नहीं बनाया हुआ है, बनाए हुए हैं तो कितने Backlinks बनाए हुए हैं। तो वो डेटाबेस अगर आपके पास होगा तो बहुत सारी चीज़ों में आपको हेल्प मिल जाती है। तो ये तो थोड़ी सी थ्योरेटिकल बातचीत हो गई, कॉन्सेप्ट्स को समझने वाली बातचीत हो गई कि Social Bookmarking होते क्या हैं, किस टाइप से डेटाबेस बनाना है, किस टाइप से हम वेबसाइट्स को ढूंढ सकते हैं। अब शुरुआत में अगर आप बिगिनर हैं तो देखिए सारी चीज़ें आपको पकी पकाई नहीं मिलेंगी, <laughs> कुछ आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो अगर आपको अपना जो है साइट्स की लिस्ट बनानी है तो आपको जब आप एक दो प्रोजेक्ट कर रहे होंगे ना, उसी वक्त जो आप क्वालिटी की वेबसाइट्स सेलेक्ट करेंगे, Social Bookmarking की हम बात कर लेते हैं। Social Bookmarking की जो आप क्वालिटी वेबसाइट सेलेक्ट करेंगे उन्हीं वेबसाइट्स को आप अपने शीट में सेव करते जाइए, उसकी डेटा बनाते जाइए कि ये सारी हमारी क्वालिटी वेबसाइट्स हैं, भविष्य में भी अगर हमारे पास कोई प्रोजेक्ट आएगा तो हम यहीं से यूज़ करेंगे, है ना। अदरवाइज आपको इंटरनेट के ऊपर बार-बार इस टाइप से Social Bookmarking की वेबसाइट्स या वो सब चीज़ें आपको ढूंढनी पड़ेंगी, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको कुछ यहाँ पर अच्छी Social Bookmarking की वेबसाइट्स भी बताई थी मैंने यहाँ पर, तो उसी में से मैंने यहाँ पर आपका टाइम बचाने के लिए टम्बलर के ऊपर ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है। Tumblr is very good website, ठीक है। अनदर वन इज स्कूपिट, मैं चाहूँ तो और मैं भी अभी लॉगिन करके मैं दिखा सकता हूँ आपको, बट ठीक है, दो से आपको समझ में आ जाएगा। अब हमें Social Bookmarking का लिंक बनाना है, तो हमें क्या करना है, हमें लिंक के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। और आपका जो भी यूआरएल है वो आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। मैं अपना कोई यूआरएल यहाँ पर एक तरीके से पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आप इस यूआरएल को डालोगे यहाँ पर, तो उस यूआरएल के बेसिस पर ऑलरेडी यहाँ पर आपको कुछ कंटेंट दिख जाएगा, ठीक है। अगर ये यूआरएल किसी पेज का होता है, लेट से मैं यहाँ इंडिया टाइम्स डॉट कॉम के ऊपर आ जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि Umar Tazkeer डॉट कॉम के ऊपर अभी तो कोई डेटा है नहीं, तो इसलिए यहाँ पर आपको कुछ दिख नहीं रहा है। वहीं पर अगर मैं इसको क्लोज कर दूं और यहाँ पर इंडिया टाइम्स डॉट कॉम का लूँ तो दिख रहे हो आप, यहाँ पर आपको प्रॉपर जो है ना चीज़ें दिख जाएंगी, आपको टाइटल दिख जाएगा, यहाँ पर आपको बैनर इमेज भी आ जाएगी और यहाँ पर आप अपना जो डिस्क्रिप्शन है वो आप मेंशन कर सकते हो। तो अगर मुझे इस पर्टिकुलर पेज के लिए बैकलिंक बनाना होता तो वो आप देख रहे हो यहाँ पर कि हम लोग इस पर्टिकुलर पेज के लिए यहाँ पर बैकलिंक जो हम अपना बना रहे हैं, हम अपना यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिख देंगे। Description is basically two three lines which are related to the page for which you are creating backlinks, और यहाँ पर टैग्स आ जाएंगे, ठीक है। तो आप अपने पेज के अकॉर्डिंग जो टैग्स हैं वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं, जैसे Digital Marketing.
इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, दैट्स इट। आप देखो यहाँ पर तो आपकी यहाँ पर ये एक पोस्ट हो गई। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे so this is actually your post. तो आप अगर यहाँ पर जाओगे ना तो आप यहाँ से कॉपी लिंक कर सकते हैं, दिस इज द लिंक, ठीक है। और मैं अगर इस लिंक को यहाँ पर पेस्ट करता हूँ तो आप देखो ये वो आपका लिंक है, ये वो आपका बैकलिंक का सोर्स है। तो आप इसको कॉपी मारोगे यहाँ से और यहाँ पर आ जाओगे और ये लिंक आप यहाँ पर मेंशन करोगे and the keywords that you are targeting वो आप यहाँ पर मेंशन कर दोगे। जो आपका स्टेटस है अगर ये पब्लिश हो चुका है you will go ahead and mention it over here. और जो मैंने यहाँ पर लॉगिन करने के लिए टम्बलर में जो यूजर नेम पासवर्ड यूज किया था, जो ईमेल यूज किया था, you can put that thing over here. तो इस टाइप से आप Social Bookmarking का एक बैकलिंक क्रिएट कर सकते हैं और उसका जो डेटाबेस आपको क्रिएट करना है वो आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारी दूसरी वेबसाइट थी उसको भी हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर, स्कूप इट को, ठीक है। तो स्कूप इट पे भी मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लॉगिन करके रखा हुआ है, ठीक है। और इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो आप paste a link to create a new scoop आपको दिख रहा है। आप रीड पे भी जाओगे तो भी यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ, ठीक है, देखो paste a link to create a new scoop. तो मैं यहाँ पर भी जो हमारा इंडिया टाइम्स का लिंक था आपको समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसी को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर और हम लोग उसको यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं उस लिंक को, ठीक है। और मैं इसको क्लिक करूंगा तो ये भी लिंक के बेसिस पर कुछ इन्फॉर्मेशन को फेच कर लेगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद अगर आप इसको फर्दर कुछ एडिट करना चाहते हैं you can go ahead and edit it, otherwise आप यहाँ पर सिंपली टैग्स मेंशन कर देंगे, काइंड ऑफ हैशटैग्स या काइंड ऑफ टर्म्स जिससे रिलेटेड आपका ये पेज है और आपका लिंक यहाँ बन गया। मतलब ये मत सोचें आप कि आपको यहाँ पर फिर से कोई बैकलिंक बनाना है, नहीं, जो लिंक आप पेस्ट करते हो ना यहाँ पर वही आपका बैकलिंक के तरीके से एक्ट होता है। तो अगर मैं एडिट मोड पे जाऊं तो आपके पास यहाँ पर कुछ चीज़ें एडिट करने का भी ऑप्शन है। अगर आपको लगता है कि आपको एडिट करने की जरूरत है you can edit it, आपको इमेज वगैरह चेंज करने की जरूरत है you can also do that, but link will remain same, you can go ahead and publish it और उसी तरीके से आप वहां से लिंक ले लोगे और वो जाकर अपनी डेटाबेस में सेव कर दोगे। तो ये मैंने कुछ आपको वेबसाइट्स बताई जो अच्छी वेबसाइट्स हैं, इनका डी ए पी ए भी अच्छा है और अगर आप देखोगे तो इन वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक भी बहुत अच्छा है। अगर आप देखोगे तो इन वेबसाइट से आपकी वेबसाइट पर भी अच्छा ट्रैफिक आ सकता है। तो these websites are good source of creating social bookmarking type of backlinks. तो आई बिलीव ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.